आरएसएस तो खुद दुखी है मोदी जी से। मोदी जी तो आरएसएस को मानते ही नहीं, आरएसएस के लोगों को सुनते ही नहीं। मोदी जी झूठों के सरदार हैं। देश के प्रधानमंत्री को इतना झूठ नहीं बोलना चाहिए। भाजपा विनाश की राजनीति करती है, ये तो विनाशक लोग हैं, ये तो विध्वंसक लोग हैं। के साथ सबका विकास, सबका विश्वास, ये झूठे लोग हैं, ये झूठ बोलते हैं, ये बहुत फ्रॉड लोग हैं, हिपोक्रेट पाखंडी लोग हैं। ये ना राम के हैं ना रहीम के हैं, ये तो बहुत अजीब पार्टी है। इस देश को अगर बचाना है तो भाजपा को भगाना है। हम बात कह रहे हैं भाई ये झूठे हैं, ये चोर हैं। अब जनता अगर इनको फिर भी समर्थन देती है तो इसमें मैं क्या करूं? हिंदुओं को भी धोखा देते हैं, मुसलमानों को भी धोखा देते हैं। ना ये हिंदू के हैं ना मुसलमान के हैं, ये दुकानदार हैं, बस अपनी दुकान के हैं। सुबह से शाम तक झूठ बोलते हैं। हम तो उस विचारधारा के खिलाफ हैं जो हिंदू और मुसलमान में खाई पैदा करता है। तो इन लोगों ने लोगों को धोखा दिया, इन लोगों ने धोखा दे करके जनता को गुमराह किया। ये अमीरों की सरकार बन गई है। उद्धव ठाकरे जी के नेतृत्व में कोलिशन गवर्नमेंट चल रही है, तो ये बात उन्हें देखनी चाहिए। अगर किसी बड़े संगठन का रजिस्ट्रेशन नहीं है, फर्जी है, तो उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज करना चाहिए, उसकी जांच होनी चाहिए।
यूपी में चुनाव का माहौल है और ऐसे में सभी विपक्षी पार्टियां, सत्ताधारी पार्टियां अपने कैंपेनिंग में लगी है। हमारे साथ बात करने के लिए Congress के वरिष्ठ नेता Acharya Pramod Krishnam जी है, जिनको जिनकी आपको जानकारी देने की कोई ज़रूरत नहीं है, बहुत बड़े नेता हैं। सर, सबसे पहला सवाल, समय कम है, जो चुनाव चल रहा है, आप आपको क्या दिख रहा है चुनाव में?
देखिए, जनता परिवर्तन चाहती है और पाँच साल से जो उत्तर प्रदेश में योगी जी की सरकार है, इनसे नाराज़ है। इनके जो काम करने के तरीके हैं, इनकी जो भाषा है, इनके जो विधायकों के कुकृत्य हैं, गलत काम हैं, अपराध हैं, अपराधियों को संरक्षण देना, ज़्यादा बोलना, सबको धमकी देना, तो इससे लोग नाराज़ हैं। तो मुझे लगता है कि उत्तर प्रदेश की जनता परिवर्तन चाहती है।
Congress कहाँ है सर? क्योंकि सपा भाजपा अपने प्रचार में लगी है, संगठन के तौर पर हमलावर है भाजपा की, Congress कहीं रेस में नजर नहीं आ रही, उस पर आप क्या कहेंगे?
नहीं, Congress सब जगह है। 400 सीटों पे हम चुनाव लड़ रहे हैं, सभी सीटों पे हम चुनाव लड़ रहे हैं और Priyanka Gandhi के नेतृत्व में चुनाव लड़ा जा रहा है। और 32 सालों से Congress उत्तर प्रदेश में सत्ता में नहीं है। पिछले 32 सालों में बसपा की, सपा की, BJP की कई कई बार सरकार रही है। तो आज जो उत्तर प्रदेश की जो दुर्दशा है, बदहाली है और जो ये बर्बादी हुई है, इसकी जिम्मेदार ये तीनों पार्टियां हैं। BJP भी जिम्मेदार है, एसपी भी जिम्मेदार है और बीएसपी भी जिम्मेदार है। जाति धर्म के नाम पर जिस तरह की सियासत हो रही है, ये ये ठीक नहीं है। किसी भी राज्य के लिए ठीक नहीं है, किसी भी देश के लिए ठीक नहीं है। और उत्तर प्रदेश एक बड़ा खूबसूरत प्रदेश है, इसको जाति और धर्म के नाम पर नंगा नाच हो रहा है यहाँ।
समाजवादी पार्टी ने एक जाति की राजनीति करी, बहुजन समाज पार्टी ने एक जाति की राजनीति की और BJP ने धर्म की राजनीति की। तो कोई भी राज्य, कोई भी राष्ट्र यदि जाति और धर्म के आधार पर सियासत जहां होती है और वहां फैसले लिए जाते हैं तो वो राज्य के लिए ठीक नहीं है। इसलिए जनता जो है वो चेंज चाहती है। Congress बत्तीस सालों से सरकार में नहीं है, Congress को लोग लाना चाहते हैं। Congress ने कभी जाति और धर्म के नाम पर राजनीति नहीं की। Congress अपने सिद्धांतों को लेकर, उसूलों को लेकर के जनता के सामने है और मुझे लगता है कि उत्तर प्रदेश की जनता Congress का सम्मान करेगी, Congress को सपोर्ट करेगी।
भाजपा कह रही है विचारधारा और विकास की लड़ाई है, Congress की विचारधारा और विकास में, भाजपा के विकास में कुछ लगता है दम है?
भाजपा विकास की राजनीति नहीं करती, भाजपा विनाश की राजनीति करती है। ये विनाश करना चाहते हैं, ये तो विनाशक लोग हैं, ये तो विध्वंसक लोग हैं। ये इन्होंने हमारा आपस का भाईचारा डिस्ट्रॉय कर दिया, इन्होंने गंगा जमुनी तहजीब को ख़त्म कर दिया, इन्होंने लोगों के बीच में नफ़रत पैदा कर दी। तो भाजपा का ये कहना कि वो विकास की बात करते हैं, सबके साथ सबका विकास सबका विश्वास, ये झूठे लोग हैं, ये झूठ बोलते हैं, ये बहुत फ्रॉड लोग हैं। They are totally fraud, hypocrite, पाखंडी लोग हैं। ये हिंदुओं को भी धोखा देते हैं, मुसलमानों को भी धोखा देते हैं। ना ये हिंदू के हैं ना मुसलमान के हैं, ये दुकानदार हैं, बस अपनी दुकान के हैं।
सर, भाजपा पे आप आरोप लगा रहे हैं, लेकिन बत्तीस साल से आप यूपी में सत्ता सत्ता में नहीं है, Congress का कारण क्या है सत्ता में ना आने का? और विचारधारा की लड़ाई बोलते हैं तो भाजपा की विचारधारा लोगों के दिमाग में बैठ रही है, सेंट्रल में उनकी सरकार है, स्टेट में भी उनकी सरकार है, इस पे आप क्या कहेंगे? क्या ये Congress की विफलता नहीं है?
देखिए, जब धर्म और जाति की राजनीति होती है, धर्म और जातियों की राजनीति होती है, तो जनता थोड़ी सी भटक जाती है। जनता भटक गई थी, वो रास्ते पर आएगी। शुरू शुरू में बुरी चीज़ बड़ी अच्छी लगती है, तो इन लोगों ने लोगों को धोखा दिया, इन लोगों ने धोखा दे करके जनता को गुमराह किया। तो कभी-कभी जनता भी कोई रॉकेट साइंस तो है नहीं इसमें कि ये तो आदमी जब झूठ बोलता है, झूठे वादे करता है, तो हर झूठ को झूठ समझा जाए, वहाँ गलती हो गई। तो BJP के झूठ को, समाजवादी के झूठ को, बसपा के तमाम उस तरह की राजनीति को जब वो शुरू शुरू में आए तो लोगों ने उसको सपोर्ट किया। और Congress पार्टी ने तो खुद समाजवादी पार्टी की सरकार बनाने का काम किया, Congress पार्टी ने बहुजन समाज पार्टी का भी सपोर्ट किया। Congress पार्टी एक ऐसी पार्टी है जिसने स्टेट लीडरशिप को, रीजनल पार्टीज को हमेशा ताकत दी है। लेकिन ये सारे की सारी पार्टियां जो रीजनल पार्टियां हैं, ये Congress को निशाने पर रखती हैं, ये Congress को ख़त्म करना चाहते हैं। देखिए, बी Congress के सामने लड़ाई क्या है?
BJP Congress को ख़त्म करना चाहती है। जो काम BJP चाहती है वही समाजवादी पार्टी और बसपा चाहती है। इनकी दुश्मनी भाजपा से नहीं है, समाजवादी पार्टी की, बहुजन समाज पार्टी की कोई दुश्मनी नहीं है भाजपा से। ये अपना दुश्मन Congress को मानते हैं। तो मैं एक तरह से कहना चाहता हूं कि ये तीनों मिले हुए हैं, सपा, बसपा और भाजपा। ये तीनों मिलके ये चाहते हैं कि हम बंदरबाट कर लें सियासत की, सत्ता की। Congress अपने उसूलों से चुनाव लड़ रही है। Congress बत्तीस साल से यहाँ सरकार में नहीं है। हम और बत्तीस साल भी सरकार से बाहर रहने को तैयार हैं, मगर हम अपने उसूलों से और सिद्धांतों से समझौता नहीं कर सकते।
नहीं, आप कह रहे हैं तीन पार्टी आपके विरोध में है, तो आपका प्रमुख विरोधी कौन है फिर इसमें?
तीनों उत्तर प्रदेश की जनता को इन तीनों ने ठगा है। ये तीनों बहुत बड़े धोखेबाज हैं, ये तीनों झूठे हैं, ये तीनों मिले हुए हैं। ये कोई सीबीआई के डर से मिला हुआ, कोई ईडी के डर से मिला हुआ, कोई इनकम टैक्स के डर से मिला हुआ। ये चोर चोर मौसेरे भाई, ये सब सब अब आपने देखा नहीं 2019 के चुनाव में क्या हुआ है? बुआ भतीजे दोनों मिले नहीं मिले हैं?
Congress के पास इसका तोड़ क्या है? तीन पार्टी अगर विरोध में है, एक साथ वो एक मुकाबला कर रही है, तो Congress के पास क्या तोड़ है?
Congress के पास कोई तोड़ नहीं है, तोड़ तो जनता के पास है।
विचारधारा की बात भी Congress कहती है हमेशा से, तो आरएसएस की जो विचारधारा है वो तो काबिज कर रहे हैं भारत में अपनी धीरे धीरे।
नहीं नहीं, अब विचारधारा Congress की है, वो गांधी की विचारधारा। अब जनता अगर हमारा साथ नहीं देगी तो हम क्या करें? जनता के सर फोड़ दें क्या? जनता के हाथ में ताकत है। जनतंत्र में सारी शक्तियां जनता में नहीं होती हैं। हम तो उत्तर प्रदेश को कह रहे हैं कि हम इसे उत्तर उत्तम प्रदेश में बनाएंगे। अब जनता अगर धोखा खा जाएगी तो फिर क्या करेंगे? हम तो सड़क पे आज भी हैं, कल भी रहेंगे, हमें क्या फ़र्क पड़ता है? ये तो हम अपने इंटरेस्ट में चुनाव लड़ना नहीं चाहते। हम अपने इंटरेस्ट में, अपने फ़ायदे के लिए, अपने स्वार्थ के लिए हम जनता को धोखा नहीं देना चाहते। ये मैं कह रहा हूँ। Congress कोई भी झूठा वादा नहीं करेगी। Priyanka Gandhi ने कहा हम चालीस परसेंट महिलाओं को टिकट देंगे, दिए हमने। हमने छत्तीसगढ़ में, राजस्थान में, मध्य प्रदेश में ये कहा था, अठारह के चुनाव में वादा किया था हम किसानों का कर्जा माफ़ करेंगे, हमने किया। हम आज भी कह रहे हैं कि अगर Congress की सरकार आएगी तो महंगाई दूर करेंगे, Congress की सरकार आएगी तो बेरोजगारी दूर करेंगे, Congress की सरकार आएगी तो जो नफरत का माहौल है इसे हम ठीक करेंगे। अब हम कह रहे हैं, लोग अगर यकीन करेंगे तो हमारा, हमें लगता है कि Congress पूरी ताकत से आगे बढ़ेगी।
नहीं, आप कह रहे हैं Congress ये सब कार्य करेगी, लेकिन जो मोदी जी संसद से भाषण देते हैं, Congress को एक तरफा निशाना बनाते हैं, टुकड़े टुकड़े ज्ञान कहते हैं, तो उस पर क्या कहेंगे आप?
मोदी जी झूठों के सरदार हैं। देश के प्रधानमंत्री को इतना झूठ नहीं बोलना चाहिए, थोड़ा सा कम बोलना चाहिए। सुबह से शाम तक झूठ बोलते हैं, ये ठीक नहीं है। प्रधानमंत्री की एक गरिमा होती है, प्रधानमंत्री की एक मर्यादा होती है। प्रधानमंत्री एक पार्टी का नहीं होता, पूरे देश का होता है। लेकिन अफसोस कि हमारे प्रधानमंत्री जी एक पार्टी के हैं और लगातार झूठ बोलते हैं।
हाल ही में मोहन भागवत जी ने लोकमत के कार्यक्रम में कहा कि भारत एक हिंदू राष्ट्र है, तो इस पर आप क्या कहेंगे?
देखिए, भारत एक हिंदू राष्ट्र है। आरएसएस प्रमुख अगर ये बात कहते हैं तो सरकार उनकी है, तो एक ऑर्डिनेंस ला करके इसे हिंदू राष्ट्र घोषित कर दें। आपने नोटबंदी का फैसला लिया, आपने जो जो फैसले लिए, आप तो तानाशाही तरीके से फैसले लेते हैं, एक फैसला ये भी ले लीजिएगा, झगड़ा खत्म हो। अरे भाई, भारत सिर्फ हिंदुओं का थोड़ा ही है, ना सिर्फ मुसलमानों का है, ये तो 135 करोड़ हिंदुस्तानियों का देश है। भारत की खूबसूरती क्या है कि अगर यहाँ एक ही धर्म के लोग हों, एक ही जाति के लोग हों, एक ही पार्टी के लोग हों, तो वो कोई खूबसूरती थोड़ी है। और फिर हिंदू राष्ट्र होना बड़ी बात नहीं है, बड़ी बात है अच्छा राष्ट्र होना। भारत एक अच्छा राष्ट्र है, भारत एक उत्तम राष्ट्र है, लेकिन इस उत्तम राष्ट्र को इसका बेड़ा गर्क मत करो। पाकिस्तान तो इस्लाम के नाम पे बना, एक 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 ही धर्म के लोग वहाँ ज़्यादा रहते हैं, उसका क्या हाल है, है ना। ऐसे बहुत से मुल्क हैं जहाँ एक ही मजहब है, लेकिन बर्बादी हो रही है। धर्म मनुष्य को एक दूसरे से प्रेम करना सिखाता है, सद्भावना का संदेश देता है धर्म। धर्म का मतलब ये नहीं है कि एक दूसरे को लड़ाओ, विभाजित करो। मुझे लगता है मोहन भागवत जी को अपने इन बयानों पर पुनर्विचार करना चाहिए।
नहीं, आ, आप आ, जैसे UP Election में आरएसएस भी बहुत आ, अच्छी तरह से एक्टिव है, उनका तोड़ क्या है? क्योंकि वो लोगों में जाते हैं, आम लोगों के बीच अपना विचार रखते हैं, लेकिन Congress जिस तरह से अपने विचार रखते हैं, Congress का संगठन मजबूत नहीं है, उसका कारण क्या है? सिर्फ आरएसएस और BJP पे ठिकरा फोड़ना कित, कितना उचित?
नहीं नहीं नहीं, हम आरएसएस पे ठीक रहा कहाँ फोड़ रहे हैं। आरएसएस तो खुद दुखी है मोदी जी से। आरएसएस ये मानती थी कि अब तक जितने प्रधानमंत्री हुए BJP के, जितने नेता हुए, सब आरएसएस के आगे पीछे घूमते थे, आरएसएस के आदेशों का पालन करते थे। मोदी जी तो आरएसएस को मानते ही नहीं, आरएसएस के लोगों को सुनते ही नहीं। आरएसएस तो खुद चाहती है मोदी से पीछा छूटे। आरएसएस के किसी बड़े नेता से पूछो, वो तो बंद कमरे में रोएगा। मुझे कितने ही आरएसएस के लोग मिलते हैं, वो कहते हैं जी हम तो खुद चाहते हैं कि ये तो बहुत बड़े तानाशाह हैं। ये तो आरएसएस के लोग कहते हैं। कभी मिल जाते हैं हवाई जहाज में, कभी मिल जाते हैं कहीं शादी ब्याहों में, तो कहते हैं। अभी BJP के किसी एक बच्चे का विवाह था, मैं गया वहाँ आरएसएस के काफ़ी लोग थे। उन्होंने कहा जी हम आप थोड़े दुखी हैं, पूरा देश दुखी है, हम भी। मैंने कहा तुम भी दुखी हो, उन्होंने कहा हम भी दुखी हैं। क्यों? कि ये मानते ही नहीं, ना अमित शाह मानते हैं हमारी, ना मोदी मानते हैं, हमें तो खामोखा बदनामी मिल रही है। तो प्रश्न ये पैदा होता है कि एक होता है ना <clears throat> बोतल का जिन, तो जब तक वो बोतल में रहता ठीक है, जब बोतल से बाहर होता तो दुखी करता है। तो आरएसएस ने एक बोतल का जिन जो है वो बाहर निकल गया, अब आरएसएस को ही खतरा है, हमें क्या खतरा है? हम तो अपनी लाइन पे चल रहे हैं।
हमने बहुत से Rahul Gandhi जी के भाषण सुने, आपके भी भाषण सुने हैं। आप पर्टिकुलर मोहन भागवत जी को टारगेट करते हैं, आरएसएस को टारगेट करते हैं, उनकी विचारधारा को टारगेट करते हैं, लेकिन संगठनात्मक उनकी जो कमियां हैं, जो फर्जीवाद है, उस पर कभी आप नहीं बोलते, कानूनी रूप से आपने कभी विरोध नहीं किया, ऐसा क्यों? ये दो तरफा राजनीति क्यों?
नहीं, हम मोहन भागवत जी का कहाँ विरोध करते हैं? हम हम नहीं करते, हम ना मोदी का विरोध करते हैं ना मोहन भागवत का करते। हम तो उन नीतियों का विरोध करते हैं जो देश को तोड़ना चाहती हैं। हम तो उस विचारधारा के खिलाफ हैं जो हिंदू और मुसलमान में खाई पैदा करता है। हम तो उस विचारधारा के खिलाफ हैं जो अमीर गरीब में फ़र्क करता है। जो ये जो ये जो ये अमीरों की सरकार बन गई है, ये पूंजीपतियों की सरकार है, गरीबों का कोई लेना देना नहीं है। गरीबों को बेवकूफ़ बनाते हैं ये, गरीबों को राशन दे देंगे। अब राशन से थोड़ी ज़िंदगी चलती है, एक महीने का राशन दे दिया, दो महीने का राशन दे दिया। गरीब को मजबूत बनाने के लिए उन्हें रोजगार की व्यवस्था करो। आप रेलवे भेज देंगे, जहाज़ भेज देंगे, सारी कंपनियां भेज देंगे, ये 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 कहाँ का, ये कौन सी पॉलिसी है? तो हम इस इन इस विचारधारा का विरोध करते हैं। हमें हमारी कोई दुश्मनी ना मोदी जी से जाति दुश्मनी है, ना अमित शाह जी से, ना मोहन भागवत जी से। राहुल जी की भी दुश्मनी इनसे थोड़ी है। ये Rahul Gandhi पर अटैक करते हैं, ये Priyanka Gandhi पर अटैक करते हैं, ये गांधी परिवार पर अटैक करते हैं। गांधी परिवार ने इस देश के लिए कुर्बानी दी है। गांधी परिवार का बलिदान हुआ, इंदिरा गांधी का बलिदान हुआ, राजीव गांधी का बलिदान हुआ। तो दुश्मनी ये निभाते हैं, हम पर अटैक करते हैं, हम थोड़े इनसे दुश्मनी कर रहे हैं। हम तो इनके खिलाफ, इनकी विचारधारा को लेके, हम इनकी विचारधारा के खिलाफ हैं, हम इनकी पूंजीवाद के खिलाफ हैं, हम इनके धर्म के नाम पे जो ये ध्रुवीकरण करते हैं, राजनीति करते हैं, ये धोखा देते हैं हिंदुओं को। ये ना राम के हैं ना रहीम के हैं, ये तो बहुत अजीब पार्टी है। इस देश को अगर बचाना है तो भाजपा को भगाना है।
नहीं, भाजपा तो ये आरएसएस का एक संगठन है, पॉलिटिकल संगठन है, लेकिन आपको लगता नहीं पिछले कई सालों से Congress देश में शासन कर रही थी, लेकिन जो आरएसएस का जो इतना विफल पेड़ हमें दिखने को मिल रहा है, ये कहीं ना कहीं Congress के सरकारों की विफलता है?
नहीं, देश में सबको अपनी बात कहने का अधिकार है। अगर हम किसी संगठन पर पाबंदी लगा दें तो फिर तो हम हम में और तानाशाहों में अंतर क्या हुआ? पंडित नेहरू के समय में सरदार पटेल जी ने गृह मंत्री थे, उन्होंने आरएसएस को बैन किया था, लेकिन फिर बैन खोल दिया। सरदार पटेल
बैन खोला, इसका कोई सबूत नहीं मिला है।
नहीं ना मिला, संगठन तो चल रहा है।
संगठन भी फर्जी है क्योंकि उसके जो अकाउंट्स है उस पे भी सवाल उठे हैं, उन पे जो भी ये है।
नहीं, ये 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 एक छोटी बात है, किसी का अकाउंट है नहीं है, ये मेरा काम नहीं है देखना, ये तो बैंक वालों का काम है। अकाउंट ना हो तो फिर ये सरकार का काम है कि उस पर हज़ारों करोड़ रुपए कहाँ से आ गए।
तो अभी महाराष्ट्र में आपकी सरकार है और नागपुर में उसका, उसका मुख्यालय है, तो आप इस पे क्या कहेंगे?
देखिए, महाराष्ट्र की जो सरकार है वो उद्धव ठाकरे जी के नेतृत्व में कोलिशन गवर्नमेंट चल रही है, तो ये बात उन्हें देखनी चाहिए। अगर किसी बड़े संगठन का रजिस्ट्रेशन नहीं है, फर्जी है, तो उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज करना चाहिए, उसकी जांच होनी चाहिए। ये उनका काम है, ये मेरे हाथ में थोड़ा ही है। मैं तो ये कहना चाहता हूँ कि ये देश सबका है। एक बात, ये देश में गरीबों का उत्थान होना चाहिए, जो जिन पे जुल्म हो रहा उनके साथ हम खड़े हैं। Congress किसी भी फैसले को तानाशाही तरीके से नहीं लेती है। Congress हमेशा इस देश में सबके साथ रही है, सबके साथ है। असलियत में तो नारा हमारा है, सबका साथ सबका विकास और सबका विश्वास। ये ये तो इन्होंने, अरे इन्होंने सब चुराया।
चुरा लिया फिर भाजपा ने।
गांधी जी की हत्या किसने की? इनकी विचारधारा ने। और फिर गांधी जी का चश्मा चुरा के स्वच्छ भारत लिख दिया, है ना। सरदार पटेल तो हमारे हैं, सरदार पटेल ने तो आरएसएस को बैन किया था, सरदार पटेल तो घोर विरोधी थे इस विचारधारा के। इन्होंने सरदार पटेल को भी अपना अपना कह रहे हैं। हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, महापुरुष सबका होता है, लेकिन सरदार पटेल आरएसएस के नहीं थे, आरएसएस की नीतियों के विरोधी थे। पंडित नेहरू और महात्मा गांधी सब मिलकर के इस देश को आज़ादी की लड़ाई लड़े, उसके बाद देश को आगे ले गए। अब सवाल यह है कि ये झूठ इतना बोलते हैं कि इनके झूठ का कोई तोड़ नहीं है। तो जब जनता ये समझ जाएगी कि ये झूठे हैं, तो जनता अपने आप इन्हें सिंहासन से उतार के फेंक देगी।
नहीं, जनता अपने आप समझने में तो समय लगेगा सर, आपके पास कुछ तोड़ है ही नहीं, आप तो खुद ही कह रहे हैं।
जनतंत्र में सत्ता पर बैठाना और सत्ता पे सत्ता से हटाना ये किसी एक के हाथ में नहीं होता, जनता के हाथ में होता है। अगर हम अपनी बात ही तो कह सकते हैं, हमने अपने हम बात कह रहे हैं भाई ये झूठे हैं, ये चोर हैं। अब जनता अगर इनको फिर भी समर्थन देती है तो इसमें मैं क्या करूं? It will be decide by people of this country. मैं क्या करूं इसमें?
आ, आपने कहा कि मोदी और योगी में झगड़ा शुरू है, इसका फ़ायदा सीधा सीधा सपा और अखिलेश यादव लेके जा रहे हैं, तो Congress इसका फ़ायदा लेने के बारे में कुछ सोच रही है?
नहीं नहीं, अखिलेश यादव मोदी और योगी से नहीं लड़ सकते। समाजवादी पार्टी ना तो उत्तर प्रदेश से बाहर कहीं है, ना उत्तराखंड में है, ना केरल में, ना कर्नाटक में, ना मध्य प्रदेश में, ना छत्तीसगढ़ में, ना गुजरात में, ना हरियाणा में, ना पंजाब में। BJP से लड़ना किसी रीजनल पार्टी के बस की बात नहीं है। ना BJP को ममता बनर्जी की पार्टी रोक सकती है, ना अखिलेश यादव जी रोक सकते हैं। BJP को अगर रोकना है तो देश की जनता को Congress का साथ देना पड़ेगा और BJP को रोकने का एकमात्र रास्ता है, वो है तिरंगे का रास्ता।
आखिरी सवाल सर, प्रमुख मुद्दे क्या है?
Congress के क्या देश के मुद्दे हैं। बेरोजगारी हटनी चाहिए, हर घर में बच्चा अगर पढ़ा लिखा उसे रो, रोजगार मिलना चाहिए, महिलाओं का सम्मान होना चाहिए, लड़कियों को आगे आने का मौका मिलना चाहिए। सारे देश के हमारे जो आज महंगाई से लोग तंग है, ये ठीक होनी चाहिए, है ना। यहाँ डेवलपमेंट होना चाहिए। सड़कों में गड्ढे देखिएगा, है ना, रेलवे लाइन की बुरी, रेलवेज की बुरी हालत हो रही है, जहाज बिकी गए, तमाम पीएसयू बिक रहे हैं। तो जो डेवलपमेंट होता क्या, डेवलपमेंट कहते किसे हैं? डेवलपमेंट कहते हैं कि जनता के सुविधाओं की सारी व्यवस्थाएं ठीक चलें, वो विकास है, है ना? वो तो नज़र नहीं आ रहा। तो मुद्दे ये हैं कि अगर हम लोग दोबारा सत्ता में आते हैं तो हम पहले सुनिश्चित करेंगे कि हर घर में रोजगार की व्यवस्था करें, महंगाई कंट्रोल करें और देश का जो वातावरण है उसे ठीक करें।